हफ्थे का आखरी कारोबारी सत और हफ्था दाइरे में फज़ा हुआ है भारति- बजार ही है धित निफ्ट निफटी तो कुछ और ही कह रहा है गांदिनगर से संकेत तो कह रहा है 40-45 पॉन्न के आज पहर दबाव के साथ शुरुआत करेंगे तो trend तूटने के तैयारी हो रही ऐसा लग रहा है खैर आज नजर कहां करेगी या क्या important है ये बताता हूँ आपको भई Friday तो Sensex और Bankex की expiry का दिन दूसरी तरफ जैसे हो headline में mentioned था हम result season के एकदम fag end में आ गए है logically 15 अगस तक था है नतीजा आते हैं अगस चुट्टी है इसके बाद सिफ Monday का trading session बचता है तो एकदम fag end है result season का उसके बाद जो जो companies aberration के तौर पर request के तौर पर खीचना चाती है नतीजे किसी कारण वर्ष उनको permission दी जाती है तो आज दो nifty की companies कौन सी? O.N.G.C. और Apollo Hospitals और इसके लावा 13 वाइदा बजार के results आज आने है वो beautiful सी एक ही plate screens पर आपकी आगे बता भी दूँगा सारे नाम अगर आप miss कर गया हो तो आज शाम को हमारे I.I.P. numbers मैं कहाता है I.P. तो साड़े पांच बज़े आता है साड़े पांच बज़े I.P. numbers हो गया no confidence motion का आज monsoon सत्र का parliament के session का monsoon के last day है और खुलते ही हमें कुछ important US के आर्थिक आखने कौन से हम याद हम लोग क्या कह रहते ही US का inflation print आना है US के jobless claims आने है खुलते ही उन पे हम लोग आज react कर रहे हैं कुछ हद तक reaction तो US दिखाएगा आपको आपकी screens पे कल एकदम flat बंद होता हुआ US का बजार नजर आया जबकि हम digest करके कहते आधे से दो तीहाई फीजदी तीनो futures में जम तीनो futures में उच्छा है तो उसके सामने तो एकदम पस्त मामला था और in fact trading session भी ऐसे ही था एक समय डाव सारे 400.7% गेंज दिखा रहा था सारे गेंज वाइप आउट हुए अल्मोस flat line के आसपास जाके US markets बंद हुए क्यार एशिया भी प्लीज रख देए और US के futures इस समय हल कहरे एक चौथाई से एक तिहाई फीजदी हल की मजबूती के साथ काम काज करते है यह है ग्लोब की संकेत इस समय के